Johar Hazaribagh मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं Johar Hazaribagh. मैं अभी पिलावल में आया हूँ और मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं, एक घर है जहाँ पे प्लास्टर हो रहा था और इसी घर को लेकर कल रात में विवाद हुआ। रोज़ा खोल रहे थे एक परिवार के लोग और दूसरे परिवार के लोग उसी वक्त पहुँचे और मारपीट करना शुरू कर दिया। ऐसा यहाँ के परिजन बता रहे हैं और एक ही परिवार से लगभग छः लोगों को इंजोर्ड कर दिया, जिसमें एक वृद्ध महिला की मृत्यु भी हो गई।
दुकान दो हज़ार अठारह में हम लोगों ने मेरा सब किया।
कल शाम की घटना हाँ क्या हुआ? कल शाम की घटना क्या हुई वो बताइए।
उसके बाद प्लास्टर परसों शुक्रवार के दिन, जुम्मा के दिन मेरे भाई को फ़ोन करके बोला कि हमको प्लास्टर कराना है, सो हम खूँटा खंभा गाड़ेंगे। मेरे भाई बोला, नहीं, हम गाड़ने देंगे अपनी ज़मीन में। जो इंसान हमको मारने पीटने की बात करेगा, मेरे घर की बहू बेटियों पर गाली गलौज करेगा, उसको हम अपने घर की तरफ़ नहीं करने देंगे। बोला, हम दस आदमी बना बोले जिसको बुलाना बुला लीजिए। सबके पास गया, सबसे फ़ोन करवाया। मेरा भाई बोला, कैसा बात? बोला, नहीं, कोई नहीं देगा अपना ज़मीन में इस तरह करने, जब इस तरह का उसका बिहेव है तो कोई नहीं करेगा। उसके बाद भी बा ज़बरदस्ती परसों रोज झूला बनाकर यहाँ प्लास्टर किया, झूला में लटक कर, फिर भी हम लोग किसी ने कुछ नहीं कहा। उसके बाद पूरा मेरे पापा लगाए हुए थे, सिर्फ़ थोड़ा सा सब्ज़ी उब्जी लगा दिए थे, सब बर्बाद हो गया, फिर भी कुछ नहीं कहा। कल हम लोग दोपहर रोज़ा रखे सोए हुए थे, अचानक से खूँटा खंभा गाड़ा तो बोले बोला यहीं रहना है तो इतना मैनेज करना होगा। फिर हम लोग चले गए अंदर। उसके बाद हम लोग रोज़ा खोलने का वक्त हो गया, हम लोग हम लोग रोज़ा खोलने अंदर आ गए। रोज़ा खोल के जैसे दो खजूर ही मुँह में डाले हुए थे, उसके बाद ही ईंट पत्थर चलने की आवाज़ आना शुरू हुआ। मेरा भाई अब अभी चाक में दुकान है, वहीं रहता है, सबका अफ्तारी लेके जा रहा था, निकलने ही वाला था गेट पर, हम लोग नहीं जाने कौन है। जैसे गेट खोला, गेट के अंदर सब लाठी डंडा टांगी कुल्हाड़ी फरसा लेके घुस गया और घुस गया, अंधाधुन मारना पीटना चालू कर दिया। हम इधर जन जानवरों को घुसा रहे थे, इसलिए हम बच गए। बस बाकी जितना सब मेरे घर के लोग सब अब खून के निशान सब देखिए मेरे सब पड़ा हुआ है सब। जितना मारना शुरू किया, इधर से दरवाज़ा भी लगा दिया था, जो हम फिर ऊपर छत से गए तो देखे कि सबको मार रहा है सब। जब आया किसी ने दरवाज़ा खोला, हम निकले तो सब बेहोश पड़ा हुआ था। तो मैंने सबको हिम्मत करके सबको सबको पकड़ के थाना पहुँची। मैं थाना में बोल दिया कि नहीं ले जाइए पहले हॉस्पिटल। उन्हीं लोग टोटो बुक कर दिया, फिर वहाँ से हॉस्पिटल लेके गए।
घटना छोटा सा बात को बढ़ा के मेरा ज़मीन में वो भाड़ा बना रहा था, हम रोके और उसी में मारा पीटी किया है।
हम लोग रोज़ा खोल रहे थे और गेट पीटने लगा। हम लोग सोचे कि कुछ बात करना होगा, चाहे रोज़ा से पहले भी बात हुआ था तो सब आदमी जमा हुआ, बोला कि रोज़ा के बाद फैसला होगा, रोज़ा खोल लो सब, फिर उसके बाद बैठते हैं। तो सोचे रोज़ा खोलने खोल रहे हैं, नमाज़ पढ़ने जा रहे थे, देखे गेट पिटा रहा है। अब गेट जैसे खोले तो उन लोग लाठी डंडा फरसा कुदाली सब लेके एकदम टूट पड़ा और मारना शुरू कर दिया एकदम। हमको मारा, हम बेहोश होकर गिर गए। उसके बाद मेरे बहन को मारा, वो बेहोश हो गई। मेरे अम्मी को मारा, अब्बा को मारा तो दांत टूट गया, नाक में फ्रैक्चर हो गया है। और उसी दौरान मेरे अम्मी के इलाज के दौरान इंतकाल हो गया।
मतलब कितना लोग था जो आया?
उन लोग दस बारह आदमी थे, सभी के हाथ में लाठी डंडा फरसा धारदार हथियार भी था।
हम्म।
और हम लोग निहत्थे थे, हम लोग को पता ही नहीं था, हम लोग सोच रहे पंचायती होने वाला है और अचानक से उन लोग टूट पड़ा, आज नहीं छोड़ेंगे तुम लोग को।
कौन कौन लोग है वो लोग जो है? आपका रिश्तेदार है कि?
नहीं, रिश्तेदार ने मेरा पड़ोसी है, घर उसका बगल में ही है। वो एक भी ज़मीन नहीं छोड़ा और मेरा ज़मीन में घुस के पलसरा करना चाह रहा था, वही हम ऑब्जेक्शन किए, उसी में मारा पीटी किया।
पर वह जबरन घर के बगल के लोग भाड़ा वगैरह बना के प्लास्टर करवा रहे थे। हम लोग उसको बोले कि मेरा ज़मीन में आप लोग प्लास्टर क्यों करा रहे हैं? आप अपना ज़मीन में भाड़ा बनाने हम नहीं देंगे। तो उन लोग बोला कि कैसे नहीं देगा? ऊपर से हम लोग से रंगदारी से बात भी किया और मारपीट पर उतारू हो गया। रोज़ा खोलने का वक्त हुआ, बस सब उन लोग पूरी प्लान कि तुम लोग प्लास्टर कराने नहीं दोगे तुमको लोग को भी बताते हैं। और रोज़ा खाली खोले और घर पर चढ़ के गेट खोल के उन लोग पूरा परिवार के साथ एकदम बेरहमी से जानवर के तरीके से मार हुआ हम लोगों को। पूरा जिसमें सात लोग पूरा बुरी तरह से इंजर्ड है, उसमें एक मेरी अम्मी का इंतकाल हो चुका है और बाकी छः लोग अभी घायल है गंभीर अवस्था में।
उसके बाद क्या हुआ फिर जब घटना हो गया रात में फिर क्या हुआ?
घटना होने के बाद हम लोग सबसे पहले पेलावल थाना पहुँचे, लेकिन वहाँ पे सबका ब्लीडिंग इतना ज़्यादा हो रहा है, खून बह रहा था, अफरा तफरी मचा, तो प्रशासन बोले पहले जाके ट्रीटमेंट करवाइए, केस तो बाद में भी होता रहेगा, लेकिन पहले जान देखिए। तो हम लोगों को टोटो बुक करके प्रशासन ही भेजा यहाँ पे। उसके बाद सब यहाँ एडमिट हुए, उसके बाद एडमिट हुए और उसके बाद अम्मी का फिर इंतकाल हो गया, एक आदमी का डेथ हो गया और बाकी लोग सब एडमिट है। जब थाना प्रशासन को खबर गया तो प्रशासन के पास आवेदन दिया गया, तो प्रशासन वहाँ स्पॉट पर पहुँचा, लेकिन सभी लोग आरोपी जितना भी लोग हैं सब फरार है। तीन घर के लोग हैं, सब फरार है, तीनों ताला बंद करके। और प्रशासन अभी तक एक भी को अरेस्ट नहीं कर पाई है। प्रशासन से मेरा यही गुहार है कि जो आरोपी था उसको जल्द से जल्द उसको सज़ा मिलना चाहिए। मेरी माँ का जान चला गया है, हमको प्रशासन से बस न्याय चाहिए।
क्या नाम हुआ आपका?
सरफराज कैसर।
तो एक महिला की मौत हुई, छोटे से विवाद में एक महिला की जान चली गई। पूरी घटना जो है वो पिलावल थाना के है, इब्राहिम मस्जिद के बगल में। रोज़ा खोलने के टाइम में ये घटना हुई है और किस तरह से महिला का बॉडी जो है यहाँ पे लाया गया, इंजोर्ड हुई और जो बर्बरता की गई है पड़ोसियों के द्वारा वो बहुत निंदनीय है। यहाँ के लोग जो है कह रहे हैं, पुलिस कह रही है और जो सारा लोग जो कह रहा है कि ये घटना जो है रोज़ा खोलने के टाइम में हुआ है, बहुत निंदनीय घटना है जिसमें एक परिवार का एक महिला की जान चली गई और चार से पाँच लोग बुरी तरह से इंजर्ड हैं। तो यही है पिलावल में शाम में जो घटना हुई थी, किस तरह से जिसके साथ घटना घटी थी उसने बताया कि कैसे पड़ोसी ने प्लास्टर को लेकर विवाद हुआ, फिर उसके बाद विवाद को लेकर उन लोगों के ऊपर हमला किया और हमला के बाद जो है एक महिला की जान चली गई। तरह से देखिए आजकल ज़मीन विवाद में या फिर आपस में पड़ोसी लड़ पर लड़ लड़ जा रहे हैं और छोटा छोटा मामला इतना बड़ा हो जा रहा है।